ये जो आप पौधा देख रहे हैं, ये मकोई का पौधा है। ये करीब करीब हमारे पूरे देश में हर जगह ही पाया जाता है। खरपतवार के रूप में ये अक्सर कहीं पर भी उग जाता है। हिंदी में इसको मकोय, संस्कृत में काकमाची और अंग्रेजी में इसे नाइट सेट के रूप में जाना, जानते हैं। बहुत ही औषधीय पौधा है ये। ज़रा इसका, ये पौधा करीब दो तीन फीट तक हो जाता है। इसकी पत्तियाँ जैसे हरी मिर्च, जो मिर्च की पत्तियाँ होती हैं करीब करीब वही उसी प्रकार की होती हैं। ये इसका फूल है, ये इसके हरे फल हैं और हरे फल के बाद इनका रंग ऐसा हो जाता है। बैंगनी और डार्क काला सा लग रहा है ये। औषधीय पौधे के रूप में बहुत मान्यता है इस पौधे की और देश में कई जगह तो इसकी सब्जी बनती है। पोषक तत्, पोषक पौधा कह सकता हूँ मैं इसे। अगर मैं पोषण की दृष्टि से देखूं तो इस पौधे में कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन के अलावा मिनरल्स का ये बहुत बड़ा स्रोत है। इसमें iron, calcium, phosphorus, sodium, zinc, magnesium आदि मिनरल पाए जाते हैं। विटामिन सी इसमें पाया जाता है। नीचे से भी देख लीजिए आप इस पौधे को। इसमें कुछ रासायनिक जो तत्व हैं उनको बता देता हूँ। नियासिन निक, निकोटिनिक एसिड होती है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है ये। B vitamin B B three और ये इसेंशियल ह्यूमन न्यूट्रिएंट्स है। इसमें थाइमिन होता है। थाइमिन जो हमारा डीएनए होता है उसका एक बेस होता है थाइमिन। राइबोफ्लेविन होता है इसमें विटामिन बी। ये सेल ग्रोथ के लिए बहुत ही आवश्यक तत्व है। मकोए का अर्क जो है बहुत सी आयुर्वेदिक कंपनियां जैसे पतंजलि, बैद्यनाथ, हमदर्द बनाती हैं और ये बाज़ार में आसानी से उपलब्ध है।
ये दवाई के रूप में ना हो, लेकिन ये पीलिया, यकृत, खून की कमी, टॉनिक के रूप में आप इसको ले सकते हैं। और अगर मैं घरेलू नुस्खों की बात करूँ तो अगर जिन लोगों को नींद कम आती है, वो इस पौधे का जो पंचांग है, माने पूरे पौधे का जो काढ़ा है 10 से 20 ग्राम आप लीजिए और गुड़ के साथ खाइए इसे। तो बजाय नींद की गोलियाँ खाने से इसका उपयोग कीजिए तो आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। अगर आपके मुंह पे छाले हो जाते हैं तो इसकी चार पांच पत्तियों को आप दिन में दो तीन बार खाइए और इसमें बहुत लाभ मिलता है। एक बच्चों में एक समस्या आती है, जब बच्चों के दांत टूटने का टाइम रहता है तो बच्चे दांत नहीं तोड़ने देते। उसका बहुत अच्छा इलाज है। इसके पत्तों के रस को घी में दो तीन बूंद पत्तों का रस निकालिए, दो तीन बूंद घी डालिए और दांत जो जड़ का, दांत का जो जड़ है मसूड़े पर लगा दीजिए, बड़े आराम से बिना दर्द के ये दांत बाहर निकल आता है। अगर आपको पीलिया की बीमारी है या ऐसी संभावना है तो आप इसको टॉनिक के रूप में कीजिए। मकोय का जो क्वाथ है इसको आप रोज़ सुबह शाम पिए तो पीलिया की दिक्कत नहीं आएगी। मकोया जो है ये इसका रस जो है ये चर्म रोग में, बरसात में अक्सर चर्म रोग बहुत हो जाता है, तो उसमें आप इसका रस को लगाइए तो इससे बहुत आराम मिलता है।